अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। राइटिंग स्किल पर अब तक मेरे तीन वीडियो यूट्यूब पर आ चुके हैं। दो letter writing के बारे में थे और पिछला वीडियो डायलॉग राइटिंग के बारे में था। आज का हमारा वीडियो डायलॉग राइटिंग के ऑप्शन में जो Speech writing है उसके बारे में होने वाला है। Speech writing में किन मुद्दों पर ध्यान देना चाहिए, इसकी मार्किंग स्कीम क्या होती है, इसकी कुछ एग्जाम्पल्स इंशाल्लाह इस वीडियो में हम देखेंगे। Speech writing जिसे हम उर्दू में तकरीर नवीसी कहेंगे, नाइन्थ और टेंथ स्टैंडर्ड के स्टूडेंट्स को पाँच मार्क के लिए पूछा जाता है। अमली तौर पर तो Speech तकरीर एक्चुअली आपको प्रेजेंट करना होती है स्टेज पर, लेकिन इम्तिहान में आपको ये लिख कर दिखाना है। Speech writing की शुरुआत किस तरह से करेंगे, मिडल सेक्शन किस तरह का होगा और इसकी एंडिंग कैसे होगी, आइए मैं आपको बताता हूँ। Speech writing तीन इंपॉर्टेंट पार्ट्स पर डिपेंड करता है। पहला है इंट्रोडक्शन यानी तमहीद, जहाँ से अपनी बात आप पेश करते हैं। दूसरा बड़ा हिस्सा और ज़्यादा इंपॉर्टेंट हिस्सा वो होता है आपका मेन बॉडी। यहीं पर आप अपने असल टॉपिक के बारे में तफसीली मालूमात देते हैं। और इसका आखिरी हिस्सा होता है कंक्लूजन, यानी उर्दू में इख्तिताम, इख्तितामिया जुमले। इन तीन हिस्सों को लिखते वक्त मार्क्स की स्कीम क्या होती है, आइए मैं आपको अगली स्लाइड में बताता हूँ। यहाँ ये भी जान लेना ज़रूरी है कि जिस तरह से मैंने यहाँ पर तीन हेडिंग इंट्रोडक्शन, मेन बॉडी और कंक्लूजन्स बताया हूँ, आपको इम्तिहान में आंसर शीट में इन्हें हेडिंग्स के तौर पर लिखना नहीं है, बल्कि आपको तीन पैराग्राफ्स बनाने हैं। स्टूडेंट्स इस बात को अच्छी तरह से नोट कर लीजिए। आपकी स्क्रीन पर अब Speech writing की मार्किंग स्कीम बताई जा रही है। यहाँ पर पहला मार्क सही तरीके से बिगिनिंग या कंक्लूजन पर दिया जाएगा, यानी आपकी शुरुआत के चार पांच जुमले और उसी तरह से आखिरी के चंद जुमले, इन पर आपको एक मार्क मिलता है। दूसरा पैराग्राफ जो आपका बड़ा पैराग्राफ है, यही आपका मेन बॉडी भी है, इस पर आपको दो मार्क्स मिलते हैं। लेकिन अगले जो एक एक मार्क आपको मिलने वाले हैं वो भी इसी बड़े पैराग्राफ पर डिपेंड है, यानी कि तीसरा हिस्सा sequence and flow of the language, आप किस तरह से तरतीबवार अपनी बातों को सलीका मंदी से पेश करते हैं, इस पर एक मार्क दिया जाता है। यानी आपके मेन बॉडी पर पहले दो मार्क दिए गए और अब दोबारा से उसी बात पर सही तरीके से पेश करने पर एक मार्क दिया गया। और जो हमारा आखिरी पाँच मार्क में से एक बचा है वो है सही तरीके से ग्रामर का इस्तेमाल करने पर, जो कि जाहिर सी बात है ग्रामर का इस्तेमाल भी आप अपने मेन बॉडी में ही करेंगे।
यानी इस तरह से मेन बॉडी पर आपको कुल दो जमा एक जमा एक यानी चार मार्क्स मिलते हैं। आइए इस हिस्से में आप जानते हैं कि Speech writing को लिखते वक्त हमें हमें किन बातों का ध्यान रखना है। पहला पॉइंट है, a speech should be informative. आपकी जो तकरीर है वो मालूमात से पुर होनी चाहिए, यानी उसमें टू द पॉइंट बातें होनी चाहिए, इधर उधर की बातें नहीं की जाएगी। दूसरा पॉइंट है, the language should be easy and clear. आपकी ज़बान ऐसी हो जो आसान हो, सहल हो, आसानी से समझ में आए। तीसरा पॉइंट है, there should be use of rhetorical questions. आपको इस तरह के सवालात का इस्तेमाल करना है जिन्हें हम उर्दू में तकरार वाले सवाल कहते हैं, यानी मुखातिब को इस तरह से बार बार सवाल किया जाता है जिसका जवाब हाँ में होता है। मिसाल के तौर पर अक्सर लीडरान अपनी तकरीर में इस तरह के जुमले इस्तेमाल करते हैं जैसे गांधी जी को आज कौन नहीं जानता। इसका मतलब ये नहीं है कि गांधी जी को नहीं, कोई नहीं जानता, बल्कि हकीकतन बात यह है जो मुकर्रिर है वो अपनी बात में लोगों से ये बात मनवा रहा है कि गांधी जी को हर कोई जानता है। एक और मिसाल देख लीजिए रेटोरिकल क्वेश्चन की, सड़कों की ख़राब हालत किससे छुपी है। इसका मतलब ये होता है कि सड़कों की ख़राब हालत को हर कोई जानता है। इस तरह के सवालात को रेटोरिकल क्वेश्चंस कहते हैं। आपको चाहिए कि इस तरह का एक आध सवाल अपने तकरीर के दौरान यूज़ करें। चौथा पॉइंट है, direct address to the persons hearing can be done using words like friends and do you know, do you agree to this. आपको इस तरह के जुमले इस्तेमाल करना है कि जैसे दोस्तों क्या आप जानते हैं, क्या आप मेरी बात से मुत्तफिक है, कुछ इस तरह के जुमले आप इस्तेमाल करेंगे जिससे आपके ऑडियंस आपसे कनेक्टेड रहेंगे, जुड़े रहेंगे। पांचवा पॉइंट है कि slogans and quotations of great persons make speech effective. आप अपनी तकरीर के दौरान कुछ ऐसे स्लोगन्स यानी नारे या कोटेशन से अकवाल दर्ज करेंगे जो मशहूर इंसानों ने इससे पहले कहे हैं, जिससे आपकी तकरीर मज़ीद मौसर बन जाएगी। अब आपकी स्क्रीन पर मैंने एक ऐसी स्लाइड यूज़ किया हूँ जो आप ही की किताब से है, टेंथ की स्टैंडर्ड की किताब से। यहाँ पे बताया जा रहा है कि आप कुछ इस तरह के फ्रेजेस का इस्तेमाल करें जिससे आपकी तकरीर मज़ीद बेहतर बन सके। मिसाल के तौर पे पहला जुमला, it's pleasure to see you all, आप तमाम को यहाँ देखकर मुझे बड़ी खुशी हुई। या फिर आप कह सकते हैं I am happy to see you today. उसी तरह से it's good to see you all here. आप दूसरा जुमला भी कह सकते हैं, टुडेज टॉपिक इज, आज का मेरा उन्वान है, और फिर अपना उन्वान आप यहाँ पे लिखेंगे। या फिर आप ऐसे भी कह सकते हैं माय टॉक इज अबाउट, फॉर एग्जांपल ट्री प्लांटेशन या हेल्थ इज़ वेल्थ, या आप कह सकते हैं माय टॉपिक इज़, और डायरेक्टली आप अपने उन्वान का ऐलान करेंगे। तीसरा पॉइंट यानी सी यहाँ पे बताया जा रहा है, द पर्पस या aim of this Speech is, और आप अपनी बातों को यहाँ पे बताएंगे कि मेरे इस तकरीर का मकसद क्या है। चौथा point, I will focus on one और टू और थ्री मेजर इश्यूज। आप अपनी तकरीर में बताएंगे कि मैं अपनी तकरीर में एक या दो या तीन मुद्दों पर बात करने वाला हूँ। मिसाल के तौर पर अगर आप आलूदगी पे बात करें तो आप कह सकते हैं कि मैं अपनी तकरीर में तीन आलूदगी के मसाइल पर बात करने जा रहा हूँ और वो तीन मसाइल इस तरह से हैं। पांचवा यानी ई पॉइंट है, if you have any question feel free to ask me. आप अपने ऑडियंस को कनेक्ट करने के लिए इस तरह का जुमला यूज़ करेंगे कि अगर आपके मन में कोई सवाल हो, कोई शंका हो तो आप मुझसे पूछ सकते हैं। तो प्यारे बच्चों, स्क्रीन पर दी गए इन जुमलों को आप अपने नोटबुक में लिख लीजिए और हो सके तो इन्हें अच्छी तरह से हिफ्ज़ कर लीजिए, याद कर लीजिए, क्योंकि इनका इस्तेमाल आपको अपनी Speech में करना होगा। वैसे आपकी किताब के पेज नंबर 25 और 26 पर टेंथ स्टैंडर्ड में ये बातें दी गई है। आपके स्क्रीन पर बताए जा रहे इस डायग्राम को देखिए, जो कि मैंने स्टैंडर्ड टेंथ की किताब से ही हासिल किया हूँ। अगर हम इन सवालात को जो स्क्रीन पर दिखाए जा रहे हैं समझने की कोशिश करेंगे तो आप अपने तकरीर को बेहतर अंदाज में लिख पाएंगे। आइए मैं आपको क्लॉकवाइज यानी घड़ी की तरतीब की तरह एक एक सवाल को पढ़कर सुनाता हूँ और उसको समझाने की कोशिश करता हूँ। यहाँ पर पहला क्वेश्चन है, what should be the size length of the Speech. आपकी तकरीर कितनी देर की हो या कितने सतरों पर मबनी हो। तो मेरे मुताबिक वन एंड हाफ पेज यानी एक से डेढ़ सफ़ा के दरमियान तकरीर लिखना बेहतर होगा। दूसरा सवाल है, do I know the format. क्या मुझे फॉर्मेट के बारे में पता है? तो बच्चों, अभी थोड़ी देर पहले ही मैंने आपको स्क्रीन पे बताया था कि तकरीर तीन हिस्सों पर मबनी है, यानी इंट्रोडक्शन, मेन बॉडी और कंक्लूजन। तीसरा सवाल, हाउ टू स्टार्ट, किस तरह से शुरू करेंगे। मैं अगले कुछ मिनटों में आपको बताऊंगा कि शुरुआत के जुमले किस तरह से लिखे जाते हैं। अगला पॉइंट है व्हाट टू राइट, हमें लिखना क्या है। व्हाट टू राइट असल में यही आपका मेन बॉडी है। क्या लिखना है, हमें अपने टॉपिक को डिटेल में समझाना है। अगला सवाल है how to bring quality to your Speech. आप अपनी तकरीर को ज़्यादा बेहतर यानी मेयारी किस तरह से बना पाएंगे। तो इसके लिए बहुत ज़रूरी है कि आप कुछ अच्छे से फ्रेजेस, स्लोगन्स और कोटेशंस का इस्तेमाल अपनी तकरीर में करें। इस तरह की इंफॉर्मेशन का इस्तेमाल करें जो मुस्तनद हो, जो आपने इंटरनेट से, विकिपीडिया से या कहीं इस तरह से गूगल से हासिल की हो। अगला सवाल है what are the relevant thoughts, slogans, maxims. असल में ये पांचवा और छठा पॉइंट मिलकर ही हमारी बात होती है कि हमें कुछ अच्छे से अकवाल, स्लोगन्स, मुहावरों का इस्तेमाल करना है।
अगला सवाल है, which are the most important elements to be included. कौन सी ऐसी बातें हैं जिसका हमें शामिल करना बहुत ज़रूरी है। इंशाल्लाह मैं आपको वीडियो में ये बताऊंगा कि आपकी लैंग्वेज का स्टाइल किस तरह का हो, सादे सिंपल से अल्फाज का इस्तेमाल आपको करना है। और आखिरी सवाल है, what is the systematic overall procedure to justify an impressive speech, यानी तकरीर लिखने का एक सही सलीका किस तरह से होना चाहिए। ये तकरीर का पहला पार्ट है इंट्रोडक्शन, यानी तमहीद, शुरुआत के तीन चार पाँच जुमले। यहाँ पर पहला पॉइंट आपको जो बयान करना होगा वो है ग्रीटिंग द ऑडियंस, यानी आपके सामने जो लोग बैठे हैं आप उनको किस तरह से ग्रीट करेंगे। मिसाल के तौर पर आप कह सकते हैं honourable headmaster, respected teachers and all my dear friends. इसके बाद दूसरा हिस्सा इसी में आएगा, वो होगा इंट्रोड्यूस योरसेल्फ, यानी अपने आप के बारे में बताइए कि आप कौन हैं। जैसे आप इंग्लिश में कहेंगे I am Raj going to deliver a speech, मेरा नाम राज है, मैं एक तकरीर करने वाला हूँ। तीसरा हिस्सा होगा इंट्रोड्यूस द टॉपिक, यानी अब आप अपने असल टॉपिक का नाम, उन्वान यहाँ पर आप पेश करेंगे ताकि लोगों को पता चल सके आप किस मुद्दे पे बात करने वाले हैं। जैसे कि I am going to deliver a speech on the topic of health is wealth on this occasion. I hope you will listen to me carefully. प्यारे बच्चों, मैंने जो आपको ये जुमले बताया हूँ आप इन्हें अच्छी तरह से जहन नशीन कर लीजिए, क्योंकि जब आप इम्तिहान में इस तरह के जुमलों का इस्तेमाल करेंगे तो कम से कम आपकी शुरुआत एक अच्छा अंदाज में शुरू हो जाए। प्यारे बच्चों, अब हमारा दूसरा पैराग्राफ जो कि हमारा मेन बॉडी होने वाला है, जो कि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि इसके ऊपर आपको two plus one plus one यानी कि टोटल फोर मार्क्स आपको यहाँ मिलने वाले हैं। ये पैराग्राफ फैक्ट्स पर मबनी होना चाहिए, यानी मालूमात से पुर, सही मालूमात। यहाँ आप मुनासिब मिसालें देंगे, जहाँ मुनासिब लगे सवाल पूछेंगे, अपने टॉपिक को भरपूर अंदाज में एक्सप्लेन करेंगे। कोशिश कीजिए कि आपका ये पैराग्राफ आठ से दस लाइंस पर मबनी हो। यहाँ पर अच्छे फ़िक्रों का, मुहावरों का इस्तेमाल हो, कुछ अकवाल ज़रीन का इस्तेमाल हो, किसी मशहूर इंसान का कोट आप यहाँ पे लिख सकते हैं। मुनासिब ग्रामर का इस्तेमाल करें। जितना मुनासिब डेटा आप यहाँ पर लिख सकते हैं, इंफॉर्मेशन ला सकते हैं, कोशिश कीजिए कि बहुत ही मुस्तनद हो, गूगल, विकीपीडिया जैसी वेबसाइट्स के हवाले से हो, या एटलीस्ट आपने किसी अखबार में या रिसाले में उन्हें पढ़ा हो। चाहे तो आप अपनी साइंस की किताब से या ज्योग्राफी की किताब से भी हवाले दे सकते हैं। तकरीर का आखिरी पैराग्राफ यानी तीसरा हिस्सा कंक्लूजन पर है, यानी इख्तितामिया जुमले। यहाँ पर आपको ज़्यादा नहीं, सिर्फ दो तीन लाइनों का इस्तेमाल करना है। यहाँ पर आप अपने टॉपिक को कंक्लूड करेंगे, बातों का इख्तिसार यहाँ पे बयान होगा और आखिर में आप अपने ऑडियंस को थैंक्स कहेंगे। शुक्रिया का जुमला कुछ इस तरह से हो सकता है कि I thank you friends for listening to me very carefully and understanding. Thank you all, goodbye.
लिखते वक्त साफ़ सफाई का ध्यान रखें। खुशखत और लीजिबल अंदाज में यानी काबिल फ़हम हैंड राइटिंग का इस्तेमाल करें। हमेशा स्पेलिंग मिस्टेक्स से अपने आप को बचाएं। आपकी सहूलत के लिए मैं स्क्रीन पर रिपब्लिक डे Speech आपके सामने रख रहा हूँ। आप इसे अपने नोटबुक में लिख लीजिए। जहाँ मुनासिब लगे स्क्रीनशॉट निकाल सकते हैं। अब मैं इसी तकरीर का दूसरा हिस्सा आपके सामने रखता हूँ। पर भी अपने स्क्रीन को कुछ मिनट के लिए रोक लीजिए और तकरीर का दूसरा हिस्सा इसे भी अपनी नोटबुक में लिख लीजिए। शुक्रिया। स्क्रीन पर Speech writing की एक दूसरी एग्जांपल रखी है। टॉपिक है माय हॉबी यानी मेरी आदत। यहाँ पर भी आप अपने वीडियो की स्क्रीन को पॉज कर लीजिए, नोटबुक में लिख लीजिए या फिर स्क्रीनशॉट निकाल लीजिए। आइए अब मैं आपको तीसरी और चौथी तकरीर की तरफ लेकर चलता हूँ। एग्ज़ाम्स में कभी-कभी सवालात कुछ इस तरह से भी पूछा जा सकता है, यानी कि कोई डायग्राम बनाकर, जैसे स्क्रीन पर इस वक्त दिखाई दे रहा है। क्वेश्चन कुछ इस तरह से है, we know that twentieth March is a sparrow day. 20 मार्च को यौम तयूर यानी चिड़ियों का दिन मनाया जाता है। Write a speech on the problems faced by the sparrows and how they are becoming endangered species. चिड़ियों को क्या-क्या मसाइल आते हैं और वो किस तरह से ख़तरे में पड़ गई है, उनकी नौ, उनकी नस्ल, इसके बारे में आपको तकरीर लिखना है। तकरीर लिखने के लिए जो पॉइंट्स इस्तेमाल होने वाले हैं वो डायग्राम में नीचे दिए गए हैं। जैसे नंबर एक, लॉस ऑफ हैबिटेट्स, चिड़ियों के मस्कन ख़त्म हो रहे हैं। नंबर दो, मोबाइल टावर्स। नंबर तीन, ह्यूमन एटीट्यूड यानी इंसानों का उनके ताल्लुक से मिजाज या बर्ताव। चेंज इन एनवायरनमेंट, माहौल में तब्दीली, ये भी चिड़ियों के ख़त्म होने के लिए बहुत बड़ा मसला है। इसके अलावा पॉल्यूशन, आलूदगी, स्केरसिटी ऑफ फूड, खाने की किल्लत हो जाना, कटिंग डाउन ट्रीज, दरख्तों को काटा जाना, और आखिरी पॉइंट है एड your own point, यानी आप अपने तरफ से भी कुछ बातों का इजाफा कर सकते हैं। आइए अब इसका आंसर किस तरह से होगा मैं आपकी स्क्रीन पर रखता हूँ। प्रॉब्लम्स ऑफ स्पैरोज का आंसर कुछ इस तरह से हो सकता है। इसके इंट्रोडक्टरी सेंटेंसेस देखिए, बीच का मेन बॉडी देखिए और इख्तिताम देखिए। जहां मुमकिन हो वीडियो को पॉज करें और इसे भी अपनी नोटबुक में लिख सकते हैं। वक्त को बचाने के लिए मैं पूरा स्क्रीन टेक्स्ट आपको पढ़कर नहीं सुना रहा हूँ, वरना ये वीडियो काफ़ी तवील हो जाएगा। हमारे टेंथ स्टैंडर्ड की कोर्स बुक हमें कुछ प्रैक्टिस के लिए इस तरह के जुमले भी देती है जिसे जहन नशीन कर लेना, याद कर लेना बहुत फ़ायदेमंद हो सकता है। कोशिश कीजिए कि आप इन जुमलों को याद कर लें, साथ ही साथ जहां मुनासिब हो उनका इस्तेमाल अपनी Speech में भी करें।
अब यहाँ पर मिसाल के तौर पे बारह कुछ ऐसे जुमले हैं जो आप मुख्तलिफ़ किस्म की तकारीर में इस्तेमाल कर सकते हैं, पर इसका मतलब ये नहीं कि पूरे बारह के बारह सेंटेंसेस एक ही तकरीर में इस्तेमाल होंगे। हो सकता है किसी एक टॉपिक की तकरीर में सिर्फ दो चार ही जुमले यूज़ हो पाए, या हो सकता है किसी और तकरीर में पाँच छः जुमले यूज़ हो जाएं। मिसाल के तौर पर आपका टॉपिक हो पॉल्यूशन। आप यहाँ पर पहला जुमला जो दिया गया है, imagine what will happen after ten years, सोचिए दस सालों के बाद क्या होगा। या दूसरा जुमला, I would like to share with you an example from my own experience, मैं ख़ुद अपनी ज़िंदगी से आपको एक मिसाल पेश करना चाहता हूँ, ये भी आप इस्तेमाल कर सकते हैं। सी नंबर का सेंटेंस वही है जो हमारे इंट्रोडक्शन में था, यानी कि honourable chief guest, eminent dignitaries, respected management and staff, students, friends. चौथा जुमला, the research report says that, ये आपके मेन बॉडी में इस्तेमाल होगा। यहाँ पर आप रेफरेंस देंगे कि फला फला रिपोर्ट में बताया गया है जो मेरी तकरीर की बात को साबित करती है। पांचवा सेंटेंस यानी ई नंबर पर, I don't understand why we are so negative about this issue, मुझे समझ में नहीं आता हम लोग इस टॉपिक पर, इस मुद्दे पर क्यों इतने निगेटिव माइंड रखते हैं। या जी नंबर के सेंटेंस पे गौर कीजिए, today I would like to put forth my views on, आज मैं आपके सामने फला फला मुद्दे पर अपनी बात रखना चाहता हूँ। ये भी इंट्रोडक्टरी, माफ़ कीजिए, इंट्रोडक्टरी सेंटेंस में यूज़ हो जाएगा। उम्मीद करता हूँ वीडियो में बताई गई बातें आपके लिए बड़ी फ़ायदेमंद रही होगी। वीडियो के आखिर में आपसे गुजारिश है कि इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। इंशाल्लाह अगले वीडियो में जो कि राइटिंग स्किल पर ही किसी टॉपिक पे बनाऊंगा, जल्द मुलाकात होगी। अल्लाह हाफिज़।